नमस्कार, कक्षा आठ एक्सरसाइज तीन पॉइंट दो हम करने जा रहे हैं। प्रश्न है, क्या जैसे हमने बताया था, क्या ऐसा संभव समबहुभुज संभव है जिसके प्रत्येक बाह्य कोण का माप 22 डिग्री हो? अब हमसे पूछा गया, क्या यह किसी समबहुभुज का अंतः कोण हो सकता है? क्यों? यानी कि ये जो 22 डिग्री है, क्या यह किसी बहुभुज का बाहर वाला ना होकर अंदर वाला कोण हो सकता है? तो देखिए, हमने पहले भी एक ऐसा प्रश्न किया है। मान लीजिए ये बहुभुज एक त्रिभुज है, है नहीं, हमें नहीं पता इसकी कितनी भुजाएं हैं, मान लेते हैं कि त्रिभुज है, तो एक इसका बहुभुज बाह्य कोण ये हो गया, एक इसका बाह्य कोण ये हो गया और एक इसका बाह्य कोण ये हो गया। तो देखिए बच्चों, इसका 22 डिग्री अंतः कोण होगा तो बाहर वाला कोण कितना होगा? ये पूरा कोण है 180 डिग्री है ना, पूरा कोण 180 डिग्री रैखिक युग्म से, अंदर वाला 22 है तो बाहर वाला कितना होगा? 180 में से 22 को माइनस कर दो, 10 में से दो गए 8, 17 में से दो गए 15, यानी बाहर वाला कोण होगा एक सौ अट्ठावन डिग्री। तो देखिए, हमें पता है किसी भी बहुभुज के बाह्य कोणों का योग कितना होता है? बाह्य कोणों का योग होता है 360 डिग्री। और हमें दिया गया एक कोण का माप, एक कोण का माप कितना है, अभी हमने निकाला, देखिए एक सौ अट्ठावन डिग्री, एक सौ अट्ठावन डिग्री। तो हम क्या करेंगे, भुजाओं की संख्या के लिए हम क्या करते हैं, भुजाओं की संख्या के लिए हम 360 को एक सौ अट्ठावन से भाग कर देंगे। आइए करके देखें। यह है 360, इसको एक सौ अट्ठावन से भाग करेंगे, ये दो पे चला जाएगा, आठ दूनी सोलह, हासिल आया एक, पाँच पंद्रह दूनी तीस और एक इकतीस। तो देखिए दस में से छः गए चार, पाँच में से एक गया चार, तीन में से तीन गया ज़ीरो। आगे उतारने के लिए कुछ नहीं है। एक बार फिर से यदि इसे आगे भाग करना होगा तो यहाँ लगेगा दशमलव। इसका मतलब क्या भुजाओं की संख्या होगी 2.6 या 2.4? नहीं हो सकती। इसका मतलब क्या हुआ कि 360 डिग्री एक सौ अट्ठावन से विभाजित नहीं होता।
360 डिग्री एक सौ अट्ठावन से विभाजित नहीं होता। इसका मतलब ऐसा बहुभुज, सॉरी, ऐसा समबहुभुज संभव नहीं है। ठीक है बच्चों, ऐसा समबहुभुज संभव नहीं है। क्यों संभव नहीं है? क्योंकि बाह्य कोण आया एक सौ अट्ठावन डिग्री, यदि अंदर अंदर वाला 22 है तो एक सौ अट्ठावन के हिसाब से तो 360 से भाग होता ही नहीं, इसलिए यह समबहुभुज संभव नहीं है। आशा करता हूं यह प्रश्न आपको समझ आया होगा। यदि नहीं समझ आया हो तो वीडियो को थोड़ा पीछे जाकर दोबारा देख लीजिए। यदि आपको अच्छे से समझ आए और इस प्रश्न के यदि इस प्रश्नावली के यदि आपको बाकी प्रश्न देखने हो तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बाकी वीडियोस को देख सकते हैं। धन्यवाद।